खबर महोबा से, जहां SP मणिलाल पाटीदार समेत थानाध्यक्ष पर मामला दर्ज किया गया है। दो विस्फोटक व्यापारी और पुलिसकर्मी पर भी मुकदमा दर्ज किया गया है। भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत ये मुकदमा दर्ज हुआ है। कबरई थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। तो महोबा से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां SP मणिलाल पाटीदार समेत थानाध्यक्ष पर मामला दर्ज किया गया है। दो विस्फोटक व्यापारी और पुलिसकर्मी पर भी मुकदमा दर्ज हुआ है। भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत ये मुकदमा जो है दर्ज किया गया है। महोबा कबरई थाना क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। ज्यादा जानकारी के साथ पंकज गुप्ता हमारे संवाददाता फोन लाइन पे बने हुए हैं। पंकज, SP मणिलाल पाटीदार समेत थानाध्यक्ष पर मामला दर्ज किया गया है, क्या कुछ पूरी जानकारी?
जी बिल्कुल, देखिए मैं पूजा आपको बता दूं कि महोबा में बीते 2 दिन पूर्व भी SP मणिलाल पाटीदार सहित दो अन्य लोगों पर भी एक भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत मामला सदर कोतवाली में दर्ज हुआ था। इसके साथ ही आज देर रात बीती रात मामला एक 307 और 300 इसमें 387, 120 बी और भ्रष्टाचार अधिनियम 7/13 के अंतर्गत एक मामला और दर्ज किया गया है, जिसमें मणिलाल पाटीदार और उनके तत्कालीन उस समय कबरई एसओ देवेंद्र शुक्ल और उसके साथ ही दो व्यापारी विस्फोटक जो व्यापारी हैं उनके खिलाफ भी मामला दर्ज किया गया है।
जी,
इसके साथ ही कुछ अन्य पुलिसकर्मी भी हैं जिन पर हत्या कराए जाने, मतलब हत्या कराए जाने की कोशिश और इसके साथ ही उनसे रंगदारी मांगे जाने का आरोप है।
तो पंकज, आप बता रहे हैं कि कुछ अन्य पुलिसकर्मी, उनकी संख्या कितनी होगी?
जो एफआईआर में दर्ज किया गया है उसमें साफ तौर पर लिखा गया है कि कुछ अन्य पुलिसकर्मी, उस पर किसी भी तरह की कोई अभी संख्या नहीं खोली गई है एफआईआर के मुताबिक, तो ये कहना मुश्किल होगा कि कितने लोग थे।
जी जी जी
ये जांच की बिंदु है कि उस समय कितने लोग रहे होंगे, लेकिन पुलिस पर जो हत्या कराए जाने की आशंका जताई गई है, जो जानलेवा हमला कराए जाने का आरोप लगाया गया है, वो बेहद ज्यादा संगीन है।
जी
ऐसे में।
जी बिल्कुल पंकज, बहुत बहुत शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए।